अपने हैद्राबाद शहर में इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में एक तीसरा टी ट्वेंटी क्रिकेट मैच यहां पे उपल स्टेडियम पे 25 अप सप्टेबर इविनिंग 7 अकलॉक होने वाला है इस मैच के लिए हमारे पॉलिश डिपार्मेंट के तरफ से सिक्यूरिटी के लिहाज से हमने काफी कदम उठाये हैं हमारे लगुरर लॉण ओडर ट्रैफिक पुलिस क्राइम पुलिस आई टी सेल आम रिजर्व स्पेशल प्लाटून के साथ अक्टोपस युनिट्स उनके साथ में हमारे कांटरिंड डिलेजिंस के युनिट्स इस्पेशल टीम्स भी यहां पे हम तैनात कर रहें तक्रिबं सेंटर जो हाली में बना है रोड नमबर 12 पे वहां से भी यह मॉनिटरिंग यह किया जाएगा तीन घंटा पहले मैच के गेट ओपन किये जाएगे लोगों को गुजारिश है कि जो मैच आपका जो टिकेट है वो टिकेट साथ में लाईए और अथराइज टिकेट होल्डर क को ही यहां पे गेट के पास में भी परमिशन मिलेगी जो अनाथराइज लोग है जिनके पास टिकेट नए है उनको इस्टेडियम के बाजू में कहीं परमिशन नहीं मिलेगी पुरे हमारे टीम्स तैना थे सी टीम्स भी हमारे तैना थे खासकर जो महिला हमारे वो बिलकुल confidence match में आ सकते हैं वैसे कोई issue नहीं रहेगा पुरा area हमने illuminate किया हुआ है उसके साथ साथ camera का भी इंतजाम किया हुआ है players की security के लिए भी हमने special arrangements किया है intelligence security wing के साथ में हम लोग players की security के लिए पुरा coordinate कर रहे है और यह संडे के जिन जो event होने जा रहा है उस दिन weather भी कापी अच्छा है weather का prediction इसलिए यह हमें आप खास कर जो cricket पे मिहार है उनका town हमें चाहिए उसके बारे में आप जो बाकी जो stakeholder है उनसे हम जरूर मदद लेंगे कि जहां जहां पे उनकी मदद की जरूरत है तो इसके लिए आप क्या करते हैं देखिए अभी तो टिकेट ऑफ लाइन या ओनलाइन सेल नहीं है जिन लोगों ने ओनलाइन टिकेट खरीदे हैं उनके लिए वहां पे जिमखाना ग्राउंड पर उनका जो qr code दिखाने के बाद उनको टिकेट देया जा रहा है और सुबर दस बज़े से 5 बज़े तक कल भी देया जाएगा परसो भी देया जाएगा वो टिकेट लेके उनको यहां आना है यहां पे गेट पे QR कोड दिखा के आपको एंट्री नहीं मिलेगा, आपके पास में प्रिंटेट टिकेट पक्का होना जरूरी है, और हम जो गेट से हमारे हरे गेट के बाहर में भी बैरिकेडिंग होगा, पक्का ज्यादा बंदो बस हम इस पार कर रहे है, महिलाओं के लिए उससे पूरा ही मॉनिटरिंग होगा और सेंट्रल कमांड और कंट्रोल से भी मॉनिटरिंग होगा, ओके थैंक्यू